Hello everyone, so इस वीडियो के अदर हम लोग basically discuss करेंगे वेपलाइजर extension को वेपलाइजर extension basically यह कैसी extension है अगें जो कि सिर्फ वन क्लिक के ओपर किसी भी वेब साइट या वेब पेज के आपको टेखनालोजी स्टैक एक्स्टोर करके दे लेगी so यह काफी helpful है developers के लिए even testers के लिए again just on one click आप पूरी technology stack उस website का जान लेंगे अगर वो mask नहीं हुआ वा by those developers जिन्होंने वो बनाया हुआ या फिर testers so again यह काफी helpful again आएगी again DevOps engineers के लिए जिनको day to day daily basis के उपर different websites को explore करना पड़ता है या फिर एक ऐसे developer को जो देखना पड़ता है कि जैसे freelancing के अंदर के website जो भी इनको मिलती है कि जिसमें को इनको technology stack देखना पड़ता है daily basis के उपर के like wordpress है shopify है कौन सा CMS है कौन से scripting वो वेरा use हो रही है जिसमें वो detect कर सकते है तमाम libraries इसके लवा CDNs और इसके लवा further कौन से उसके अंदर marketing tools यूज हो रहे है या कौन से ऐसे CDNs या links लगे हुए जिसके लोड टाइम जादा आ रहा है तो again आपको in one go सारी extensions का पता चल जाएगा अगर वो mask नहीं हुए भी वैपलाइजर आपके लिए help करता है सारी extensions को explore करता है और again इसके दो versions हमारे पास वेले उपर होते हैं तो चलते हैं स्क्रीन्स की तरह पर इसको download करते है Hello friends and welcome again So screens के ओपर हम लोग बेसिकली आगे हैं वैपलाइजर extension को install करने के लिए So overall आपने Chrome यहां से open कर लेने So google के अंदर आपके पस first link आ रहा होगा क्योंके आपने basically google web store से यह extension download करनी है वैं description के अंदर दोनों links डाल दूँगा यह firefox के लिए भी available है extension और basically google के लिए भी available है Google Chrome के लिए So again आपने सबसे पहले वैपलाइजर के link पर जाना है first link जो होगा हमारे पास Overall इस extension को भी detail में हम यहाँ पर पर भी लेते हैं सबसे पहले add to the chrome करते है So again जैसे के मैंने आपको शुरू में बताया है कि again with one click जस्ट आपको यह पूरा technology stack किसी भी website का explain कर देगी Overall developers के लिए काफी helpful है Not even developers, testers या फिर हमारे पास जो devops होते हैं उनके लिए एक stack technology का understand करना या फिर उसको समझना बहुत ज़्यादा जरूरी होता है Overall So जब तक हमारी extension डाउनलोड हो रही है हम इसको overall देख भी लेते हैं So WebLizer is a technology profile that shows you what websites are built with जैसे के उन्होंने बहुत clear first line के अंदर नहीं लिख दी है Find out the CMS, even यह सारे आपको CMS भी बिता देती है कौन से जावा scripting भी अंदर यूज हो रही है जैसे के react है, angular है इसके लाबा फिर्दर जो भी चीज़े होंगी वो सारी आपको extension यह सारी चीज़े बिता देगी further अगर हम इसको थोड़ा सा और explain करें So इसके लाबा CRM भी detects कर सकती है CDNs भी detect कर सकती है इसके लाबा payment gateways वगएरा marketing tools और analytics programming languages PHP में है, python में है इसके अदर ASP.net यूज हो रहा है So again, within just one click आप technology stack को पूरा determine कर लेंगे या फिर आपके सामने आ जाएगा So extension successfully हमारी install होगी आपके पस यह page open हो जाएगा और इसके में हमारे पस एक video भी है जो as an intro video है उनकी तरफ से So overall आप इसको प्ले करके चेक भी कर सकते है Overall अगर मैं extensions की यहाँ पर बात करूँ क्योंकि extension अभी तक हमारी pin नहीं है So हम इसको pin कर लेते हैं यहां से Unpin भी कर सकते हैं Depend करता है हमारे recording और इसके इलावा हम manage extensions में जाते हैं तो इसके लावा इसमें हमारे पास कुछ settings आती है हमने इनको नीटो mode में इसको open करना है तो again हमारे पास यह option available है और अगर हमने नहीं करना तो again वो हमारी mercy है खीक है So इसके लावा rest हमने pin उसको कर लिया हुए और इसके लावा that's it तो हम यहां पे overall Udemy की website पे जाते है और भी एक दो website खोल लेते हैं probably Coursera की भी website भी खोल लेते हैं again यह हमारे पास learning platforms है Udemy एक काफी अच्छी website है again जहां से आप courses को learn कर सकते हैं different even यहां पे paid or free दोनों का combination है so काफी अच्छी website है मैं इसका description में लिंक दे दूँगा अगर आपने आप में से कोई भी course को कि यहां पे like learn करना चाहता है different technology stacks के अदर तो again काफी helpful है courses इनके पस तक्रीवन सारी categories है ID software houses में certifications भी है as well as इनके पास तक्रीवन programming languages में काफी bespoke से हुई है so again आप learn कर सकते हैं यहां से so course है अभी एक website है again universities के यहां पे courses list down होए होते है इसके लबा short courses भी available होते है so हम दोनों की technology का stack यहां पे अभी देख लिए so जैसे कि मेरे पास मैंने udemy load की मेरे पास यहां पे 22 something कुछ आ रहा है सबसे वहले हम click करते है और देखते हैं 22 में यहां पे क्या so again udemy python programming language यूज़ कर रही है framework track for यूज़ कर रही है इसके लबा google tag manager यूज़ कर रही है analytics वो बहुत से different type of analytics यूज़ कर रही है red dog हो गया facebook वो कर रहा google के भी हो गया stift हो गया है जोके काफे popular है again multiple again चीज़ों को udemy use कर रहा है जैसे कि आप overall देख सकते है cookies compliance के लिए one trust को use कर रहा है और advertisement के लिए amazon advertisement भी twitter भी और reddit भी जो है ads वगरा के लिए use कर रहा है cloud flare जैसे कि मैंने आपको cdn बताया है overall cdn में हमारे पास cloud front भी होता है AWS का cloud flare भी होता है इसके लब भी बहुत से cdns अवेलेबल होते है लेकिन वो free cdns को use कर रहे है again cloud flare so काफी हद तक technology stack हमारे सामने open है इसके लब अगर हमने more info यहापे तो technology stack की information आ रही है अगर हम more info में जाते है API की इसके थूँ हम यानिके further बहुती चीज़ें कर सकते है but वो paid है so get plus for the 10 month with a plus company and contact details of the so अगर अगे अगें आप इनका paid package लेते है तो आपको company की details के इलावा website की further information और again contact details contact details के अदर emails of developers of owner of the companies यह भी आपको इसमें further information मिल रहेगी जो के again काफी helpful रहेगी so again आप वो depend करता है depending upon के आपने उसको किस्ता से utilize करता है हम कोर्षरा पे जाते हैं again यहां पे हम आपस 22 something technology सेक आज़ता है यहां पे हम आपस 29 आ रहे है so again जैसे कि मैंने आपको CDNs का ही बताया कि again वो CDN as in cloud flare यूज कर रहे थे यह CDN as in cloud front यूज कर रहे which is again आपको clear हो रहे है कि कौन से CDNs हो रहे है analytics में भी अगर देखें तो LinkedIn analytics यूज हो रहे हैं and Quora pixels भी यूज हो रहे हैं Facebook और GF4 यहां पे mentioned है analytics वो नए किसम के GF4 जो के shifting के purpose पे वो यूज कर रहे हैं फर्दर अगर हम देखें थोड़ा सा बिस्पोक है चीजें JS development motion एक library है JS में एक होती है react technology stack को यह यूज कर रहे है framework की यहां पे बात करें तो again यह node का framework again express यूज कर रहे है जो के काफी again famous है और again speed optimization के purpose से काफी अच्छा है one trust compliance cookies को यूज कर रहे है यह node.js जैसे के मैं आपको बताया programming language यूज हो रहे है उसी का framework express यूज हो रहे है so again आपको तकरीबन काफी एक wide knowledge मिल रहे है कि एक website कौन से technology stack को कर रहे है इसी तरह कुछ technology stack कुछ websites के उपर जाते हैं जो के उनके honors की तरफ से या पर developers की तरफ से overall hide किया होता है जैसे के example के लिए हम लोग अकर Amazon की website open करें यहाँ पर हम Amazon की website officially open करते हैं so उन्होंने कुछ चीजों के उपर इस तरह से होता है कि technology stack mask किया होता है ठीक है आप इतनी ज़्यादा information नहीं देख सकते है so आपके पास कुछी information आती है जो आप देख सकते है जो again वो देखाना चाहते है बट कुछ तकरीबन 72-75% companies इस तरह से चीजों को mask नहीं करती बहुत कोई hi-fi company हो या फिर different उसको कोई hacking का या फिर कोई इस तरह की चीजों का ना हो अगर suppose करें डर वगएरा तो in terms of वो इस तरह की masking वगएरा नहीं करते in terms of overall जो है हमाई पस जो वैपलाइजर है ये काफी है तक चीज़े detect कर लेता है जैसे कि हमारे पास इधर भी Amazon की वेबसाइट को हम अगर देख रहे हैं overall तो यहाँ पर jQuery library यूज हो रही है even cloud front यूज कर रहे है लेकिन इसके लवा वो programming language reveal नहीं कर रहे है यहाँ पर अगे अगे वोनोंने mask की हुए अगे developers नहीं या फिर उनके testers वोगरा नहीं proper stack बहुत अगे आपको पता है कि वो basically जैसे wordpress side हो सकती है अगे वो Shopify website है और अगे वो बनी भी उसी में होई याप और आप make sure मतलब आपको 110% पता है कि अगे वो WordPress पे है या Shopify पे है और वेपलाइजर टूल again basically उसको detect नहीं कर बारा या फिर उसमें कोई गढ़र technology stack बता रहा है तो maybe उसके cash का issue हो सकता है आपने just ये gear icon पे जाने again आपने gear icon को click करने तो एक निया page आपके पास open होगा clear cash dedections आपने यहाँ पे click कर देने ये just one time click करने है और दुबारा से उस particular website को reload करने और again आपके पास technology stack उस particular website का accurate आजएगा sometimes cash में चीज़े होती है जो के वो पुरानी दिखा रहा होता है but आप जब ये cash clear करेंगे और reload करेंगे उसी website को web pages को तो again आपको properly detect करके दिखा देगा so weplizer extension है just on one click आपको उसरा technology stack देगी so thank you for watching this video